नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का अभीप्सा की पूरी टीम की तरफ से। मेरा नाम है Abhinav toshanshu Pandey और आज भी हम एक बहुत इम्पॉर्टेंट मुद्दे पर चर्चा करेंगे। तो चर्चा क्या है, हमको क्या सीखना है, हमारे विचार किस तरीके से खुलें कि हम भविष्य की घटनाओं को, अपने आसपास की हो रही चीज़ों को और मुख्य रूप से पाठ्यक्रम की जो विषय वस्तु है उसके साथ में अपने आप को जोड़ सकें। ये बहुत ही महत्वपूर्ण विषय बनता है। और आज की इस चर्चा में आपका काम है पेन कॉपी निकाल के बिल्कुल किनारे रख दीजिए, आराम से रिलैक्स होके बैठिए और जो मैं आपको सोचना सुचवाना चाहता हूँ, मैं जो चाहता हूँ कि आप इस पर विचार करें, उन चीज़ों को ज़रूर से सोचें। हमारा उद्देश्य है कि हम अपने सराउंडिंग उसकी नीड को समझें, हम ये समझ पाएँ कि हम ये पढ़ रहे हैं तो क्यों पढ़ रहे हैं। अगर आप इस मामले में पीछे रह गए तो फिर उसका रिज़ल्ट ये होगा कि आप जो पढ़ रहे हैं उसमें आपको इंटरेस्ट नहीं आएगा। तो मेरा काम है एज अ टीचर आपके इंटरेस्ट को जगाना। आइए आज की बातचीत को शुरू करते हैं। हमारी जो चर्चा का विषय है वो है किरण प्रकाशिकी। हम प्रकाश के बारे में, हम light के बारे में बात करने वाले हैं। और ये जो डिस्कशन है जो मैंने आपको 15 मिनट में समझाने की कोशिश की हुई है, इसके बारे में अगर आप ध्यान से विचार करें तो एक ऐसी लड़ाई जो सदियों तक चली, दशकों नहीं सदियों तक, हम जब से पैदा हुए हैं तब से प्रकाश के बारे में सोच रहे हैं, देख रहे हैं अपने आसपास, जो सबसे हमको मेस्मराइज्ड, हमको सबसे ज़्यादा आश्चर्यचकित करने वाली चीज़ थी वो प्रकाश ही थी। तो इस बात पर जो है सबसे लंबा डिबेट चला। आज हम उस डिबेट का हिस्सा बनने वाले हैं। आज हम धीरे-धीरे करके समझेंगे कि क्या चीज़ें हमारे आसपास हैं। पहली बात, अनंत ब्रह्मांड, मतलब इतने सारे जो है ग्रह, उपग्रह और सारी चीज़ें हैं जिन्हें हम ऊपर से टिमटिमाते तारों के रूप में देखते हैं, और वहाँ पर भी जो है जब आपको अपने संसार से जो है मन ऊब जाए तब भी आपकी कल्पनाओं के अनंत उड़ान के लिए जो चीज़ रिस्पॉन्सिबल है, जो आप बाहर देखकर अपने छोटेपन का एहसास करने के लिए करते हैं, वो है आपका अनंत ब्रह्मांड। इस ब्रह्मांड में असंख्य तारे हैं और हम क्या देख रहे हैं कि उनके सबसे निकलता हुआ प्रकाश ही वो इकलौती चीज़ है जिससे हमें अपने पूरे ब्रह्मांड से जुड़े हुए होने का एहसास होता है। तो ये क्या चीज़ है, इसके बारे में और कैसे सीखेंगे, और सबसे ज़्यादा कौतूहल था प्रकाश क्या है। हम ये जो आपको चित्र देख रहे हैं, अब आपके, आपको मैं इसके बारे में समझाऊंगा और आपको बहुत अच्छे से समझ में आएगा। जनरली <coughs> हम पेड़ के नीचे उसकी बनने वाली परछाई के बारे में इस तरीके के दृश्य देखते हैं, लेकिन इन दृश्यों में आपको नजर आ रहा होगा कि बहुत सारे ये कटे हुए गोले हैं। ये एक विशेष फोटो है जो कि सूर्य ग्रहण के समय में लिए गई परछाई का चित्र है। अगर आप तक, आप अभी तक इस पर आप लोगों ने ध्यान नहीं दिया है तो अगले सूर्य ग्रहण पे सूर्य की ओर देखने के बजाय परछाई की ओर देखें। हमारे अपने देश में बहुत सारी भ्रांतियाँ हैं। हम जो है राहु और केतु की बात करते हैं। हम लोगों ने आ, उस समय जो है सूतक के बारे में बात की, घर से नहीं निकलना, अपने खाने पीने की चीज़ों को ढक कर रखना, उपवास करना, ये सारे हमारे जो है आ, उस घटना की ओर जो है हमारा हमारी प्रतिक्रिया है। लेकिन जो चीज़ें हम लोगों ने देखी वो ऐसी हैं, ठीक है। तो इससे भी हमारे निष्कर्ष में हमारे सोच को आकार मिलता है। हम देखते हैं कि मनुष्य ने विज्ञान के नाम में जहाँ पर सबसे पहला कदम रखा, जिन चीज़ों को समझने के लिए सबसे पहला प्रयास किया, वो है आग। और आग भी एक बहुत अच्छा स्रोत है जहाँ से हमें प्रकाश मिलता है। बदलते हुए रंगों में किसी ने अपने अपने लिए जो है देवी देवताओं का आशीर्वाद देखा तो बदलते हुए रंगों में किसी ने शैतान भी देख लिया। लेकिन प्रकाश जो कि जो जो कि इस आग का जो है बहुत अच्छा प्रतीक है, इससे हम लोगों ने अंधकार में रोशनी के बारे में चर्चा की। हम लोगों ने देखा कि किस प्रकार एक छोटा सा जुगनू रात के अंधेरे में अपनी खुद की रोशनी लेके घूमता है। हम लोगों ने देखा कि किस प्रकार से बहुत ही गहरे समुद्र में जहाँ प्रकाश का कोई स्रोत नहीं है, शिकार करने के लिए भी एक मछली इस प्रकार के प्रकाश का उपयोग करती है। हम लोगों ने देखा कि किस प्रकार से बहुत सारे आदिवासी कबीले हैं जिन्होंने देवता स्वरूप जो है प्रकाश को स्वीकार कर लिया, उसके सामने आसपास नाच के गा के और अपने देवताओं को, अपने जो है पूर्वजों को, आराध्यों को प्रसन्न करने का प्रयत्न किया। हम अपने धर्म में देखते हैं कि हर एक शुभ काम से पहले अग्नि को आहुति दी जाती है। हम देखते हैं कि किस प्रकार से चाँद की तुलना हर एक जगह अलग-अलग ढंग से की गई है। कहीं भगवान श्री राम जो है सीता माता की छवि देखते हैं उस चाँद में, तो कहीं मेघदूतम कालिदास ने चाँद को और बादलों को लेकर जो है प्रेमी और प्रेमिका के बारे में बातें की हैं। चंद्रमा हमारे लिए देवता तुल्य तो है ही, लेकिन इनके आने जाने से, इनके दिखाई देने या न दिखने से चंद्र की कलाएँ और ज्वार भाटे का संबंध भी हम लोगों ने देखा। हम लोगों ने सूर्य के प्रकाश की आ, का उपयोग किया समय की गणना करने के लिए। हम अपने मौसम, हम अपने सीज़न, हम अपने त्यौहार सूर्य के और चंद्रमा के घटने बढ़ने और उनकी स्थितियों का पता लगाकर करते हैं। हम लोगों ने इंद्रधनुष देखे। इंद्रधनुष से जो है बहुत सारी कल्पनाएँ, हर एक बच्चे को जो उत्साह से भर देने वाली चीज़ है वो एक रंग बिरंगा इंद्रधनुष है। हम लोगों ने देखा कि ये एफ्रोडाइट है और एफ्रोडाइट जो है, अब भाई केवल हम क्या ऑब्जर्वेशन ही करते रहे, ऐसी बात नहीं है।
तो जब हम ऑब्जर्वेशन नहीं कर रहे हैं तो ऑब्जर्वेशन के बाद में हम उससे कुछ निष्कर्ष निकालते हैं। पहला प्रश्न था कि हम देखते कैसे हैं, और एफ्रोडाइट ये जो है बहुत पुरानी बात है, तो उस समय जो है एक थ्योरी निकल के आई कि हमारा, हमारी आँखें ही प्रकाश का स्रोत है और हमारी आँखों से प्रकाश निकल के जाता है, वस्तुओं से टकराता है और इसलिए हमें चीज़ें दिखाई देती हैं। फिर तुरंत इनकी बात कट गई। जब भी लॉजिक की बात आती है तो बेमतलब बेबुनियाद बातें कट जाती हैं। और फिर पूछा गया कि <coughs> अगर हमारी आँखों से ही प्रकाश निकलता है तो रात में हमें चीज़ें क्यों नहीं दिखती? ठीक है, अगली बात क्या है, यूक्लिड। और ये यूक्लिड ने जो है 300 बीसी, मतलब जो है आप समझ सकते हैं, उन्होंने कहा कि प्रकाश सीधी रेखा में गमन करता है। यूक्लिड का फॉर्मूला आप लोगों ने गणित में पढ़ा होगा, लेकिन इनका योगदान विज्ञान में था। इन्होंने प्रकाश के परावर्तन की गणितीय व्याख्या कर दी। ठीक है, ये यूक्लिड्स के नाम से बना हुआ ये सिक्का है। आगे देखते हैं कि ल्यूक्रेटिस, अब ये इन्होंने क्या किया, ये जो है 55 बीसी के समय के हैं, ये जो है क्राइस्ट के आने के पहले की बात है। और इन्होंने क्या कहा कि भैया सूर्य के प्रकाश से हमें ऊष्मा भी मिलती है, और सूर्य से हमसे प्रकाश भी मिलता है और ऊष्मा भी मिलती है। और ये इतने सूक्ष्म मतलब कण है या इतने सूक्ष्म हिस्से हैं जो किसी वस्तु के टकराने पर तत्कालिक रूप से दूसरी दिशा में मुड़ जाते हैं। तो इन्होंने परावर्तन की बात को पुष्टि दी, उसको सहमति दी अपनी। अब इसके बाद में हम बात करेंगे टॉलेमी की। अब ये टॉलेमी ने, इन्होंने क्या किया, इन्होंने प्रकाश के अपवर्तन के सिद्धांत की बहुत सारी व्याख्या की। इन ये वो वही व्यक्ति हैं जिन्होंने टॉलेमी ने ग्लोब का जो है एक चित्र बनाने की कोशिश की। इन्होंने बताया कि पृथ्वी गोल है और किस प्रकार से नक्शे हम उपयोग कर सकते हैं। <coughs> टॉलेमी की इस व्याख्या के बाद में हम भारतीय संस्कृति के बारे में बात करेंगे। विष्णु पुराण, विष्णु पुराण में कहा गया है कि सूर्य एक रथ के ऊपर बैठकर यात्रा करते हैं और उनके पास में कितने घोड़े हैं? सात घोड़े हैं। यही चीज़ आपने बाद में कंफर्म की कि ये सात घोड़े सात रंग हैं और सूर्य के प्रकाश की इस प्रकार की व्याख्या की गई। ठीक है, आगे की बात क्या है, सांख्य दर्शन। हमारे हमारे ज्ञान का पूरा स्रोत वेद और हमारे दर्शन हैं। तो उनमें से एक दर्शन में क्या कहा गया है कि ये जो हमारा संसार है उसमें जो है <clears throat> हमारे पास में पाँच इंद्रियाँ हैं, कुल मिला के पाँच तत्व हैं और इन पाँच तत्वों को चलाने के लिए पाँच तंत्र भी हैं। उन तंत्रों में से एक कौन सा है? प्रकाश। और प्रकाश ही वो तंत्र है जिससे दृश्य संसार के तत्वों का प्रादुर्भाव होता है। मतलब प्रकाश वो एजेंट है जिसके कारण हमारे आसपास जो संसार बना है वो बना है। तो ये प्रकाश को चलाने के लिए जो है, मतलब प्रकाश की जो है ये व्याख्या है। और ये सांख्य पद्धति में जो है इन श्लोकों के द्वारा जो है इसकी व्याख्या की गई है। आगे सांख्य दर्शन के साथ साथ वैशेषिक दर्शन, आप लोगों ने महर्षि कणाद की बात की होगी, सुनी होगी, और यहाँ इनके बारे में मैंने आप लोग पहले भी चर्चा की थी जहाँ इन्होंने परमाणु के बारे में बात की थी। लेकिन उसके साथ साथ इन्होंने कहा कि पृथ्वी, जल, अग्नि, वायु और अंतरिक्ष ये संसार के मौलिक तत्व हैं। देखिए सांख्य दर्शन में हम लोगों ने मौलिक तत्व नहीं, मौलिक तंत्रों के बारे में बात की थी। वो तंत्र जो तत्वों को चलाते हैं, मतलब संसार है वो जिस पर टिका हुआ है वो तंत्र है। और यहाँ पर क्या बोले, संसार को बनाने वाली चीजें क्या-क्या हैं? पृथ्वी है, जल है, अग्नि है, वायु है और अंतरिक्ष है। और प्रकाश जो है ये अग्नि तत्व के तीव्रगामी कणों का स्वरूप है। मतलब अग्नि को अगर बहुत तेजी से चलाया जाए तो प्रकाश बन जाता है। हमारी व्याख्या कुछ ऐसी थी। अग्नि के जितने भी तत्व होते हैं उनके विभिन्न परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन, मतलब अलग-अलग समायोजन के कारण प्रकाश की अलग-अलग प्रवृत्तियों की व्याख्या की जा सकती है। और ये जो है प्रकाश जो है वो अलग-अलग पदार्थों के साथ में अलग-अलग प्रभाव प्रदर्शित करते हैं। अगर इकट्ठा किया जाए तो कागज को, पत्ते को जला सकते हैं, अगर फैला दिया जाए तो किसी जगह में रोशनी कर सकते हैं, प-, परावर्तन कर सकते हैं, अपवर्तन कर सकते हैं, इंद्रधनुष बना सकते हैं। ठीक है, तो ये कहाँ की वैशेषिक दर्शन की व्याख्या थी। एक दिग्नांग, ये जो है <clears throat> बौद्ध मत के हमारे संत रहे हैं और इन्होंने क्या कहा, इन्होंने भी वही कहा है, बात कही कि हमारा जो दृश्य संसार है उसका उद्भव प्रकाश के कणों के कारण होता है। अगर चीज़ें दिखती नहीं है तो एग्जिस्ट ही नहीं करती। हमारा जो है, जो सं-, हमारी जो दर्शन है, हमारे जो व्याख्याएं हैं वो बहुत अच्छी हैं और आपको उसके बारे में भी जानना चाहिए। लेकिन अब हम जो है थोड़ा हिस्ट्री में आगे बढ़ते हैं और हम देखते हैं कि लोगों ने किस प्रकार से इसको उपयोग किया। ये घटना है आर्किमिडीज के बारे में। आर्किमिडीज के बारे में क्या बोला गया कि उन्होंने दर्पणों की सहायता से अपने दुश्मनों को हराने की जो है ये तरकीब उपयोग की। उन्होंने समुद्र तट पर सैकड़ों हजारों ऐसे दर्पण लगाए और जब भी कोई मतलब दुश्मन का जहाज आता था तो सूर्य के प्रकाश को दुश्मन के जहाज के ऊपर लगा देते थे और इस प्रकार से बिना किसी हमले के, बिना किसी हथियार के, और उन जहाज़ों को समुद्र के ऊपर ही जला करके नष्ट किया जाता था। कम से कम उनके पर्दे तो जलाए ही जा सकते थे। आगे हम बात करेंगे कि कॉर्पस्कल थ्योरी क्या होती है और ये न्यूटन ने 1675 में बात की थी। इन्होंने कहा था कि सूर्य का जो प्रकाश है वो छोटे-छोटे जो है कणों से बन-, मिलकर बना है, जिसे हम कॉर्पस्कल बोलते हैं। और इन्हीं कणों के थ्रू जो है उन्होंने व्याख्या की कि किस प्रकार से परावर्तन होता है, किस प्रकार से अपवर्तन होता है। ठीक है, इन्होंने ये जो चित्र आप देख रहे हैं यहाँ पर न्यूटन खड़े हुए हैं और ये एक प्रिज्म रखे हुए हैं जिससे वो <coughs> रेनबो देख रहे हैं, सूर्य के सात वर्णों को जो है विभक्त करके देख रहे हैं। इसके बाद में फ्रांसिस्को ग्रिमाल्डी। इन्होंने क्या कहा? इन्होंने जो है ये कहा कि भैया न्यूटन जी, आपने कहा कि ये प्रकाश के जो है जो कण हैं वो कॉर्पस्कल हैं, लेकिन जब भी जो है प्रकाश को जो है किसी छो किनारे से मोड़ा जाए तो वहाँ पर विवर्तन होता है। जो विवर्तन क्या है, इस प्रकार से पैटर्न बनते हैं और ये पैटर्न किसी कण से नहीं बनाए जा सकते। ये प्रकाश की वेव प्रकृति को, ये प्रकाश की तरंग प्रकृति को दर्शाता है। तो उन्होंने कहा कि अंतरिक्ष के छोटे से हिस्से में किसी कोने पर मुड़कर प्रकाश वेव की तरह, प्रकाश किसी तरंग की तरह व्यवहार कर सकता है। अगली बात किन्होंने की? हाइगन ने। ये ऐसे महान वैज्ञानिक हैं जिन्होंने इतनी महत्वपूर्ण बात करी, लेकिन क्योंकि उस समय के सबसे महान वैज्ञानिक न्यूटन हुआ करते थे और उनकी ख्याति के बीच में इनकी बातें दब गई, तो उन, इनकी बातों को उस समय कोई ध्यान नहीं दिया। लेकिन वो बात क्या थी? वो बात ये थी कि इन्होंने कहा कि प्रकाश कोई कण वण नहीं है, कॉर्पस्कल जो थ्योरी है वो गलत है, प्रकाश तो एक वेव है, एक तरंग है और प्रकाश तरंग के तरह ही व्यवहार करता है। इनकी बात को इन्होंने पुष्टि देने के लिए बहुत सारे मत सुझाए। और इसके बाद में बात करते हैं हम फ्रेस्नेल की। इन्होंने इन मतों को सुना और उन मतों की पुष्टि के लिए कुछ और प्रमाण प्रस्तुत किए। इसके बाद हम बात करेंगे थॉमस यंग की। और थॉमस यंग वो व्यक्ति हैं जिन्होंने प्रकाश के मतलब दो स्लिट के एक्सपेरिमेंट के थ्रू जो है ये बताया कि किस तरीके से प्रकाश का विवर्तन होता है, किस प्रकार से हम ब्राइट फ्रिंज और लाइट फ्रिंजेस देखते हैं, और ये तभी संभव है जब प्रकाश तरंगों की तरह व्यवहार करता है। फिर हम बात करेंगे हर एक चर्चा में सबसे बड़े हीरो की, अल्बर्ट आइंस्टाइन। इन्होंने प्रकाश की द्वैत प्रकृति के बारे में बात की। इन्होंने बताया कि भैया कैसे हम प्रकाश को कॉर्पस्कल थ्योरी की, की, की सहायता से कण भी मानेंगे, और उसी समय किस प्रकार से हम प्रकाश को हाइगन के प्रिंसिपल के हिसाब से एक तरंग भी मानेंगे। तो इन्होंने जो है ये बात की पुष्टि की कि प्रकाश तरंग भी है और प्रकाश कण की भांति भी व्यवहार करता है, और प्रकाश के पास में असल में दो गुण, द्विगुण होते हैं। तो अल्बर्ट आइंस्टाइन बहुत ही महान और बहुत ही कमाल के रिमार्केबल वैज्ञानिक थे। आपसे अगर, मतलब मुझसे अगर पूछा जाए कि आपके फेवरेट साइंटिस्ट कौन है, तो हो सकता है कि मेरे मुंह से एक बार फिर से अल्बर्ट आइंस्टाइन का नाम निकल जाए। लेकिन ऐसे बहुत से वैज्ञानिक हैं जिनकी जीवन ने, जिनकी खोजों ने और जिनके तर्कों ने मुझे बहुत प्रभावित किया है। आपको ये सारी बातें बताता मैं इसलिए हूँ ताकि आप भी उन, उन वैज्ञानिकों से इंस्पायर हों, आप भी जो है एक, बनी बुनाई जॉब की स्ट्रक्चर हमारा सरकारी नौकरी वाला जो हमारे देश में चल रहा है उसको छोड़ के आप सपना देखें कि आप नोबेल प्राइज़ जीतना चाहते हैं और भगवान ने चाहा तो ये सब बिल्कुल संभव होगा और आप वो व्यक्ति बन जाएंगे जो हमारे देश को एक नई ऊंचाई तक पहुंचाएंगे। तो इन्हीं बातों के साथ में मैं आज का वीडियो ये ख़त्म करता हूँ। मिलते हैं हम अपने वीडियो में, और इसी तरीके की और भी वीडियोस देखने के लिए आपका काम ये है कि आप मुझसे लगातार मिलते रहिए। हम मिलते हैं अभीप्सा के प्लेटफॉर्म में। नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको हमारा लिंक मिलेगा। आप सबसे पहले चैनल सब्सक्राइब कीजिए और उसके बाद में सब्जेक्ट के जो कोर वीडियोस हैं जो आप तक नहीं पहुंच पा रहे हैं डायरेक्टली, उन वीडियोस को देखने के लिए भी आप हमारे एप्लीकेशन में आ सकते हैं। कुछ सैम्पल वीडियोस और सब्सक्रिप्शन के बाद में पूरा कोर्स आपको मिलेगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, और तब तक के लिए धन्यवाद।